हरि हरि ओम। इल्म ज्योतिष Lal Kitab में मैं शरद कुमार गुप्ता आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम आपके लिए एक नई सीरीज लेकर के यहाँ आ रहे हैं। आपको कब कौन सी चीज वस्तु धारण करनी चाहिए, यदि आप चाहते हैं किसी विशेष चीज पर कब धारण करना चाहिए तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं, हम उस पर वीडियो विस्तार से लेकर के यहाँ लेकर के आएंगे। तो पंडित जी की कलम क्या कहती है इसी सीरीज में, आप चांदी की गोली कब रख सकते हैं, सोने के छल्ले आभूषण कब धारण कर सकते हैं, माला कब धारण कर सकते हैं और छल्ले पैरों में, कानों में या नाक में कब धारण करें, लोहे के कड़े, चांदी के कड़े धारण करने से आपको लाभ होगा कि नुकसान होगा। दोस्तों, आशा करते हैं कि आज की वीडियो आपको हमारी जरूर पसंद आएगी और ये सीरीज देखने के लिए प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। हम जल्द से जल्द आशा करते हैं वीडियो लेकर के आएँ। इस बार वीडियो लेकर के आने में हमें बहुत देर हो गई है, इसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। तो दोस्तों, हम चर्चा करेंगे आज हमें कड़े कब और क्यों धारण करने चाहिए, कड़े पहनने से हमें क्या लाभ होता है, कौन सी धातु का कड़ा हमें धारण करना चाहिए। तो दोस्तों देखते रहिए। तो दोस्तों आज का विषय है कड़े कब धारण करने चाहिए, लोहे का, चांदी का और तांबे का। ये कड़े मुख्यतः इंसान पहनता है। क्या इन कड़ों को पहनने से आपको हमेशा फायदा होता है कि नुकसान होता है? सबसे पहले हम बात करते हैं कि लोहे का कड़ा किन व्यक्ति को धारण करने से फायदा होगा। इसके लिए आपको खाना नंबर 11 और 9 देखना अति आवश्यक है। किसी का राहु 9 में या खाना नंबर 11 में बैठकर खराब रिजल्ट दे रहा है तो आप लोहे का कड़ा तुरंत धारण कर लीजिए। बुध 12 में आपको खराबी दे रहा है, व्यापार में दिक्कत दे रहा है, कहीं ना कहीं शादी में दिक्कत दे रहा है, तो आप लोहे का कड़ा धारण कर सकते हैं। लोहे के कड़े धारण करने से बुध और शनि का योग बनेगा, जिसके कारण आप उत्तम व्यापारी बन जाएंगे, व्यापार में हो रही हानि से आप बच जाएंगे। और राहु जो बदनीयती कर रहा है, आपके दादा को और पिता को नुकसान दे रहा है, कहीं ना कहीं जेल कोर्ट कचहरी के योग बना रहा था और लाभ में नुकसान दे रहा था, वो शनि की दृष्टि में आने से आपको उत्तम और फायदे देने लगेगा। क्योंकि खाना नंबर 3 11 को और 9 को देखता है और 12 को मदद दिया करता है। और खाना नंबर 3 को एक्टिव करने के लिए Lal Kitab कहती है कोई भी चीज़ हाथ में धारण कर ली जाए तो आपको उसका रिजल्ट तुरंत मिलने लगता है। इसलिए लोहे का कड़ा धारण कर लेना चाहिए।
किन्हीं की कुंडली में अगर शुक्र खराब अवस्था का है तो लोहे का कड़ा धारण करने से हमने देखा है, प्रैक्टिकल अनुभव किया है तो उनको फायदा मिल जाता है कुछ विशेष कंडीशन में, सभी कंडीशनों में नहीं कहेंगे। जब सूरज शनि को देख करके खराब रिजल्ट दे रहा हो या सूरज कहीं ग्यारह में बैठ करके खराब रिजल्ट दे रहा हो तो शनि की दृष्टि पड़ने पर शुक्र आबाद हो जाता है। ये Lal Kitab का नियम है। जब शनि सूरज को देखता है तो शुक्र आबाद होता है और जब सूरज शनि को देखता है तो शुक्र बर्बाद होता है या शुक्र की बलि चढ़ जाया करती है। ऐसे ही कुछ विशेष योगों को ध्यान में रख करके हम लोहे का कड़ा धारण कर सकते हैं। जब राहु खराब रिजल्ट दे रहा था तो Lal Kitab कहती है योगी और अलंकारी होगा। कब? जब शनि की दृष्टि में आ जाए। अब वो विशेष फायदे देने लगेगा, कहीं ना कहीं अच्छे डिसीजन देने लगेगा। वहीं बारह का बुध अगर कोड़ी बोला है, पागल की संज्ञा दी गई है, ऐसी दिक्कतें आ गई हैं दिमागी तौर से, गृहस्थी तौर से, तो आप लोहे का कड़ा पहन लीजिए या छल्ला धारण कर लीजिए, क्योंकि तीन मदद पे आ जाएगा तो अमृत कुंड के समान बुध रिजल्ट देने लगेगा। तो दोस्तों आगे चलते हैं कि चांदी का कड़ा विशेष तौर से कोई भी पहन सकता है जिनका मंगल बद हो या शुक्र खाना नंबर नौ में बैठा हो, जिसके कारण शुक्र गृहस्थी में दिक्कत आ रही है या भाइयों से नहीं बन रही है, खून संबंधी रोग हो गए हैं, तो उनको चांदी का कड़ा धारण विशेष तौर पे कर लेना चाहिए। आगे की विस्तार से चर्चा कर रहे हैं तो हम तांबे के कड़े पर कुछ विशेष ध्यान देने योग्य बात आ जाती है। तांबे का कड़ा पहनने से पहले देख लिया जाए नौ में और तीन में कहीं शनि तो नहीं है। जिस प्रकार हमने बताया कि सूरज शनि को देखेगा तो शुक्र का नाश होगा और शनि सूरज को देखेगा तो शुक्र आबाद होगा। अगर हमने अचानक कड़ा पहन लिया, आपके स्वास्थ्य में दिक्कत आ गई, आपको शारीरिक कमजोरी आ गई या आपकी पत्नी का स्वास्थ्य खराब हो गया, डेली इनकम में दिक्कत आ गई, तो कहीं ना कहीं तांबा यानी कि सूरज का शनि से मिल जाना ये खराब अवस्था बन जाएगी। आपको कब धारण करना चाहिए? जब खाना नंबर ग्यारह में बृहस्पति बैठा हो, उसको अकेला हो, आपके पिता नहीं हो, आपको कहीं ना कहीं से कोई मदद नहीं मिल रही हो और खाना नंबर तीन खाली अवस्था का, सोई भी अवस्था का बैठा हुआ था, तो आप तांबे का कड़ा तुरंत धारण कर लीजिए, जिससे तांबा सूरज और बृहस्पति की हवा मिलकर के उत्तम योग बनेगा, जिसमें मसनूई ग्रह का जन्म होगा, आपको दिल की शांति मिलेगी।
इसी प्रकार विशेष ध्यान करते हुए आपको हर स्टेप वाइज हर वस्तु को धारण करने से पहले किसी विशेष सलाहकार से कुंडली दिखा लेना अति आवश्यक होगा। यदि आप कोई विशेष चीज धारण करना चाहते हैं तो हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उस पर हम विस्तार से वीडियो आपके लिए लेकर के आएंगे।
तो जी हाँ दोस्तों।
कड़ा किसको धारण करना चाहिए, इसको फाइनल हम एक बार फिर आपको बता दें। जिनका कुंडली में राहु ग्यारहवें घर में बैठा हुआ है उसको शांत करने के लिए लोहे का कड़ा धारण करें। बुध बारह को शांत करने के लिए, उत्तम व्यापारी बनने के लिए उसको लोहे का कड़ा धारण कर लेना चाहिए। तांबे का कड़ा विशेष तौर पर बृहस्पति अगर ग्यारहवें घर में सोई हुई अवस्था का है, पिता नहीं है और हर तरफ से वो हताश है दुनिया से, तो उसे तांबे का कड़ा धारण करना है। शुक्र नौवें घर में बैठा है, मंगल बद के रिजल्ट दे रहा है, पत्नी बीमार रहती है, आपकी आमदनी में दिक्कत आ रही है, मंगल बद हो गया है, भाइयों से नहीं बनती, आप चांदी का कड़ा धारण करें। कई अवस्थाओं में तीन धातु का कड़ा भी धारण कर सकते हैं। विशेष तौर से तांबे के कड़े पर पहनने से पहले यही देखना है कि खाना नंबर ग्यारह में और नौ में कहीं शनि तो नहीं बैठा। अगर सूरज शनि का टकराव हो गया तो मंगल बद हो जाएगा, शुक्र मारा जाएगा, गृहस्थी में दिक्कत हो जाएगी। इन्हीं कुछ विशेषों को ध्यान करके आप शनि का लोहे का कड़ा धारण करते हुए भी आपको यही देखना है, चंद्र से टकराव तो नहीं हो रहा, माता को दिक्कत आ जाएगी, आपके पैरों में दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि हर दो ग्रह के मिलने से एक तीसरे ग्रह का जन्म होता है। वही मसनूई ग्रह कहीं ना कहीं आपको एक तरफ अच्छा और दूसरी तरफ बैड रिजल्ट देना शुरू कर देता है। उपाय हर वक्त Lal Kitab में किसी न किसी बुनियाद और आधार पर काम करते हैं, दृष्टि संबंधों पर काम करते हैं, खानों को एक्टिव करने पर काम करते हैं, सोई हुई अवस्था को जागृत करने के लिए काम करते हैं, मदद दिलाने के लिए काम करते हैं। जिस प्रकार बारह और तीन का आपसी मदद का ताल्लुक है, ऐसे ही नौ और ग्यारह का दृष्टि संबंध का ताल्लुक है। इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें कड़ा धारण करना है, किस धातु का धारण करना है, कितनी धार का धारण करना है, ये विशेष ध्यान देने के लिए आपको पत्री में अपने ग्रह को देखना अति आवश्यक है। आप विशेष तौर पर चांदी का कड़ा धारण कर सकते हैं, आपको कम नुकसान होगा। यदि फायदा भी नहीं हुआ तो नुकसान भी नहीं होगा। तो आशा करते हैं आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया हुआ तो इसको आप लाइक ज़रूर करेंगे और अपने मित्रों के साथ शेयर करेंगे।
अगली कड़ियों में हम विशेष चर्चा करेंगे गोली, चांदी की गोली, सोने की गोली, लेड की गोली, अन्य धातु कब और कहाँ धारण करनी चाहिए, किसको नाक छेदन करना चाहिए। तो देखते रहिए पंडित जी की कलम से। मैं शरद कुमार गुप्ता फिर मिलता हूँ इल्म ज्योतिष Lal Kitab में। वंदे मातरम, जय हिंद।